स्वागत है आप सबका हमारे channel agriculture point में। और दोस्तों मैं लेकर आया हूं B Sc agriculture Hons का 2nd semester का जो पेपर होना है बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी में communication skill and personality development के, तो उसका वीडियो का part 1 मैं लेकर आया हूं। और पार्ट सेकंड बहुत ही जल्दी अपलोड होगा क्योंकि मैंने part 1 ही अभी, अ, सॉल्व कर पाया हूं पेपर का। तो part 1 को मैं डिस्क्राइब करूंगा, एक एक क्वेश्चन को आप ध्यान से देखेंगे। और वीडियो चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब पहले कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, तब आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 है इसमें, कौन सा प्रस्तुतिकरण कौशल का प्रकार नहीं है? तो कौन सा नहीं है, तो इसमें ऑप्शन आपका कौन सा राइट रहेगा? तो इसमें ऑप्शन दिए हैं मौखिक प्रस्तुतिकरण, सार्वजनिक उद्बोधन, पेंटिंग प्रस्तुतिकरण और व्यक्तिगत प्रस्तुतिकरण। तो इसमें राइट आंसर जो रहेगा आपका सी वाला रहेगा, पेंटिंग प्रस्तुतिकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सी अच्छे भाषण की विशेषता नहीं है? तो अच्छे भाषण की विशेषता जो नहीं है उसमें ऑप्शन आपका कौन-कौन से है? गतिशीलता एवं स्पष्टता, रुचिकर और प्रामाणिक, श्रोता मुख और सस-, अ, समस्या उत्पन्न करने वाला। तो ऑप्शन इसमें राइट रहेगा डी वाला, समस्या उत्पन्न करने वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, आकस्मिक प्रस्तुतिकरण का उदाहरण कौन सा नहीं है? तो कौन सा इसमें नहीं है? तो राइट आंसर इसमें कौन रहेगा? इसमें ऑप्शन दिए हैं अनियोजित साक्षात्कार, वाद विवाद, पैनल परिचर्चा, सेमिनार। तो राइट आंसर इसमें सेमिनार रहेगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का उदाहरण नहीं है? तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का कौन सा उदाहरण नहीं है? तो इसमें ऑप्शन दिए हैं e learning tools, next option है टेली सेमिनार, वेबिनार, नेक्स्ट आता है कक्षा में उपस्थित होकर व्याख्यान देना और नेक्स्ट आता है ऑनलाइन क्लासेस। तो इस पे जो है बता रहा है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का उदाहरण नहीं है। तो दोस्तों ये तो है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, डेली सेमिनार भी है और ऑनलाइन क्लासें भी हैं। तो कक्षा में जब आप उपस्थित होकर व्याख्यान कोई सुनते या देखते हैं तो वो, अ, ऑनलाइन नहीं आता है, वो ऑफलाइन आता है। तो ये ऑप्शन आपका सी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है डिस्कन, अ, डिस्कशन जिसे बोलते हैं, शब्द लैटिन भाषा से लिया गया है। तो क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि डिस्कशन जो है किस भाषा का शब्द है, तो ये लैटिन भाषा का शब्द है। और जिसका अर्थ होता है, तो अर्थ इसका क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है टू सेकिंग, जिसे कहते हैं मथना। तो ऑप्शन ए इसमें राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, समूह परिचर्चा को सामान्य कहा जाता है, तो, अ, किस क्या कहा जाता है? जीडी कहा जाता है या फिर पीडी कहा जाता है या व्याख्यान कहा जाता है या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर इसमें कौन सा रहेगा? जीडी, ऑप्शन ए राइट रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, व्यक्तित्व के लक्षण जिन्हें समूह चर्चा में आंका जाता है तो कहलाते हैं, तो क्या कहलाते हैं? तो इसमें ऑप्शन आपका है ए संचार कौशल, नेक्स्ट आता है नेतृत्व कौशल, नेक्स्ट आता है श्रवण और श्रवण और प्रस्तुतिकरण कौशल, और नेक्स्ट आता है उपयुक्त सभी। तो इसमें राइट जो होगा आपका, तो ऑप्शन इसमें डी वाला राइट होगा, उपयुक्त सभी, संचार कौशल, नेतृत्व कौशल और श्रवण कौशल। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सेमिनार एक गतिविधि है जो एक दिन लघु अवधि हेतु नियोजित होती है, तो कौन सी? तो आठ का इसमें राइट का आंसर कौन सा रहेगा? तो इसमें ऑप्शन है शैक्षणिक, किसान केंद्रित, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों, और डी है गैर शाब्दिक। तो राइट आंसर आपको मिलेगा डी वाला, सी वाला, ए और बी दोनों, शैक्षणिक और किसान केंद्रित। और चलता हूँ अगले क्वेश्चन की तरफ, उससे पहले वीडियो को लाइक कीजिए। चलता हूँ कि लोगों की ऐसी अनौपचारिक बैठक जो किन्हीं मुद्दों पर कुछ दिनों हेतु ज्ञान एवं अनुभव साझा करने हेतु होती है उसे कहा जाता है, तो उसे क्या कहा जाता है? ऑप्शन इसमें है सेमिनार, संगोष्ठी, नेक्स्ट आता है कॉन्फ्रेंस, सम्मेलन, नेक्स्ट आता है समूह चर्चा, नेक्स्ट आता है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसमें राइट आंसर जो रहेगा आपका ए वाला रहेगा, सेमिनार और संगोष्ठी। नेक्स्ट आता है कॉलन का प्रतीक निशान कौन सा है? तो कॉलन का प्रतीक निशान इसमें कौन सा है? तो ए वाला राइट रहेगा, डबल डॉट ऊपर नीचे होंगे वो कॉलन का होगा। नेक्स्ट आता है, उससे पहले आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और अभी तक टेलीग्राम चैनल आपने ज्वाइन नहीं किया है तो व्हाट्सएप पर मेरे मैसेज कीजिए और टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए। टेलीग्राम भी Agriculture point के नाम से है तो उस पर ज्वाइन हो सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर मैं नोट कर रहा हूँ, इसमें लिख लीजिए, तो ये है nine four five eight seven zero three four seven six. तो इस पर आप मैसेज करेंगे और टेलीग्राम के लिंक मिल जाएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में भी ऐड हो जाएंगे। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, तभी मैं अगला वीडियो बनाऊंगा। पहले आप लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलता हूं अगले क्वेश्चन की तरफ। एक्टिव वॉइस वाक्य आई एट राइस का पैसिव वाक्य क्या होगा? तो इसमें राइट आंसर आपका कौन सा रहने वाला है? तो इसमें ऑप्शन आपका ए वाला राइट रहेगा, rice is eaten by me, यही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, shall we will be plus verb plus I N G किसकी पहचान है? तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा? इसमें ऑप्शन दिए हैं फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस, नेक्स्ट आता है फ्यूचर परफेक्ट टेंस, नेक्स्ट आता है प्रेजेंट पर कंटिन्यूअस टेंस और नेक्स्ट आता है पास्ट कंटिन्यूअस टेंस। तो इसमें राइट आंसर आपका जो रहेगा वो फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस आएगा, ऑप्शन ए राइट रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, योजना, योजनक चिन्ह प्रयुक्त होता है। तो conjunction is a word of used by joining. तो इसमें राइट आंसर आपका कौन सा रहेगा? इसमें ऑप्शन है एक शब्द को दूसरे शब्द से जोड़ने में, एक शब्द को उपवाक्य से जोड़ने में। नेक्स्ट आता है एक वाक्य का दूसरे वाक्य में जोड़ने में, और उपयुक्त है सभी। तो इसमें राइट आंसर आपका कौन सा रहने वाला है? तो डी रहेगा, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट आता है दिए गए वाक्यों में सर्वनाम छाटिए। तो सर्वनाम कैसे छाटेंगे इसमें? तो इसमें है Mohit is a progressive farmer who complete graduation in agriculture science. तो इसमें जो सर्वनाम आपको छाटना है प्रोनाउन, तो इसमें मोहित है ऑप्शन, हु है, फार्मर है और एग्रीकल्चर साइंस है। तो इसमें जो आपका सर्वनाम होगा वो फार्मर होगा, क्योंकि फार्मर एक नहीं होता है, फार्मर कई शब्दों के लिए, कई लोगों के लिए प्रयोग किया जाता है। तो चलता हूँ अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से विस्मयादिबोधक चिन्ह पहचानिए। तो विस्मयादिबोधक चिन्ह जो होता है, इंटरजेक्शन चिन्ह, तो वो होता है ऑप्शन बी इसमें राइट रहेगा। एक डंडा होगा, नीचे बिंदी लगी होती है, वो विस्मय बोधक चिन्ह होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा एक संचार कौशल नहीं है? तो संचार कौशल कौन सा नहीं है? तो इसमें जो है ऑप्शन दिए हुए हैं मौखिक संचार, श्रवण कौशल, लेखन और संचार अंतराल कौशल। तो इसमें राइट आंसर जो आपका रहेगा वो, तो इसमें दोस्तों कौन सा आंसर आपका रहने वाला है? तो ऑप्शन बी रहेगा श्रवण कौशल। नेक्स्ट आता है विचारों एवं भावनाओं को प्रभावी तरीके से संप्रेषित करने की योग, योग्यता है। तो इसमें ऑप्शन आपके दिए हैं संचार कौशल, प्रक्रियावरणकरण कौशल, नेतृत्व कौशल और उपयुक्त सभी। तो इसमें राइट आंसर सत्रह का कौन सा रहेगा? तो इसमें डी वाला ऑप्शन आपका राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कम्युनिस्ट शब्द संदर्भित करता है। तो कम्युनिस्ट शब्द किससे संदर्भित करता है? तो ऑप्शन इसमें ए राइट है, कॉमन से। नेक्स्ट आता है संचार model C M C T A R दिया गया है, तो किसके द्वारा दिया गया है? तो बर्लो द्वारा दिया गया है, या श्रैम द्वारा दिया गया है, लीगन्स द्वारा दिया गया है, या अरस्तु द्वारा दिया गया है। और दोस्तों इसमें ऑप्शन आपका श्रैम द्वारा रहेगा, ऑप्शन बी राइट रहेगा। और दोस्तों बहुत स्टूडेंट अभी बर्लो कमेंट में मुझे बताएंगे, लेकिन इसमें बर्लो नहीं है, श्रैम है। मैंने बुक से चेक किया हुआ है, क्योंकि बर्लो में जो ये टी वाला दिख रहा है, यहाँ पर टी नहीं होगा, यहाँ में इनकोडिंग होता है उसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है निम्नलिखित में से कौन सा एक शाब्दिक संचार का प्रकार नहीं है? तो कौन सा नहीं है? तो ऑप्शन इसमें कौन कौन से हैं? मौखिक संचार, लिखित संचार, दृश्य संचार, पाश्चर संचार। तो इसमें राइट आंसर आपका कौन सा रहने वाला है? तो लिखित संचार रहेगा, ऑप्शन बी इसका राइट रहेगा। और दोस्तों आपको फिर से मैं बता दूं कि वीडियो अगली तभी मैं बनाऊंगा जब आप वीडियो को लाइक करेंगे और दोस्तों को शेयर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो इसलिए वीडियो मैंने बहुत देर से नहीं डाली थी, आप लोगों के बहुत सारे कमेंट व्हाट्सएप पे आए तब मैंने वीडियो बनाया।
तो इसलिए पहले वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों को अपने शेयर कीजिए, जिससे कुछ मेरा भी फ़ायदा हो और आपका तो हो ही रहा है। चलता हूँ अगले क्वेश्चन की तरफ। अशाब्दिक संचार का एक प्रकार कौन सा है? तो कौन सा है? तो ऑप्शन इसमें कौन कौन से दिए हुए हैं। शारीरिक गतिक है, प्रोक्जेमेक्स, प्रोक्जेमेक्स है, हैप, हैप्टिक्स है और उपयुक्त सभी है। तो राइट आंसर इसमें कौन सा? उपयुक्त सभी रहेगा। नेक्स्ट आता है आर्टिफैक्ट्स का उदाहरण कौन सा सही है? तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा? इसमें ऑप्शन है फुटवियर, पहनावा, शुभकामनाएं, बैग या पेन। तो इसमें राइट आंसर रहता है क्लॉथ, इसमें कपड़े आएंगे, तो ऑप्शन बी राइट रहेगा, पहनावा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है निम्नलिखित में से कौन सा शारीरिक भाषा का उदाहरण नहीं है? तो इसमें से कौन सा नहीं है शारीरिक भाषा का उदाहरण? तो इसमें ऑप्शन आपके हैं शरीर के अंगों की गति, मौखिक संचार, स्पर्श का अध्ययन और भौतिक प्रसंग। तो इसमें राइट आंसर जो आपका रहने वाला है भौतिक प्रसंग रहेगा, भौतिक प्रसंग। दोस्तों अभी बहुत लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है, मैं देख रहा हूँ, तो आप पहले वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों को शेयर कीजिए हंड्रेड परसेंट, तभी अगली पार्ट आएगा, क्योंकि इसमें मैं पच्चीस क्वेश्चन को ही डिस्क्राइब करने वाला हूँ। तो चलता हूँ, ध्यान से सुनना एक है। तो चौबीस नंबर क्वेश्चन है, ध्यान से सुनना एक है, तो क्या है? तो इसमें ऑप्शन है दैहिक प्रक्रिया, मनोवैज्ञानिक विश्लेषणात्मक प्रक्रिया। नेक्स्ट आता है उपयुक्त दोनों सही हैं। तो इसमें राइट आंसर जो आपका रहने वाला है उपयुक्त दोनों सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है निम्नलिखित में से कौन सा ध्यान से सुनने का चरण नहीं है? तो कौन सा नहीं है? तो इसमें ऑप्शन आपका डी वाला राइट रहेगा, प्रत्युत्तर। और दोस्तों आपको फिर से बता दूं कि टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कीजिए, वहां पर अच्छी अच्छी पीडीएफ उपलब्ध होती रहती हैं और जानकारी भी चैनल की। तो मिलता हूं, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। आप पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अगले पच्चीस क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।